हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि आप abua awas yojana का form kaise bhar सकते हो। दशहरे के शुभ अवसर पर हेमंत सोरेन ने 8 लाख गरीब परिवारों को पक्का मकान देने का फैसला लिया है। राज्य के सभी गरीब परिवारों को तीन-तीन कमरे वाला पक्का मकान दिया जाएगा। झारखंड सरकार द्वारा इस योजना के अंतर्गत 31 मार्च 2026 तक 8 लाख घर बनाए जाएंगे। इस योजना को 3 भागों में बांटा गया है। पहला भाग 2023 और 24 तक रहेगा, जिसमें 2 लाख आवास बनाए जाएंगे। दूसरा भाग 2024 और 25 तक रहेगा, जिसमें 3.5 लाख यानी कि 3,50,000 आवास बनाए जाएंगे। तीसरा भाग 2025 और 26 तक रहेगा, जिसमें 2.5 लाख यानी कि 2,50,000 आवास बनाए जाएंगे। इस तरह सरकार आने वाले 3 सालों में सभी गरीब परिवारों को 8 लाख पक्के मकान देगी। तो अब बात करते हैं कि abua awas yojana का form kaise bhare. तो आप देख सकते हैं कि आपकी स्क्रीन पे ये abua awas yojana का form दिखाई दे रहा है। इसके 3 पेज हैं। आप इस फॉर्म को डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर सकते हो। अब आपके सामने आवास योजना का फॉर्म ओपन हो चुका है। आपको सबसे ऊपर पहले तारीख डाल लेनी है। ध्यान रहे ये वही तारीख होनी चाहिए जिस दिन आप अपना फॉर्म जमा करोगे या सबमिट करोगे। अब आपको नीचे आवेदन पत्र दिखाई देगा। आपको सबसे पहले जिला यहाँ पे फिलअप करना है, फिर उसके बाद प्रखंड मतलब ब्लॉक फिलअप करना है, फिर पंचायत, उसके बाद गांव। ये चारों फिलअप करने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको लाभुक का नाम डालना है। लाभुक मतलब आवेदक का नाम, ये पुरुष या महिला कोई भी हो सकता है। अब उसके बाद आपको आवेदक के पिता का नाम डालना है। अगर महिला है तो उसके पति का नाम डालना है। अब यहाँ पे नीचे पुरुष या महिला जो भी है आपको यहाँ पे डाल लेना है। फिर उसके बाद वर्ग श्रेणी मतलब category, S T, S C, general, O B C जो भी रहेगा आप यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद आवेदक की जन्म तिथि, फिर उम्र, उसके बाद job card. Job card number आपको नरेगा की वेबसाइट पे मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाकर चेक कर सकते हो अपना गांव का नाम और ब्लॉक का नाम डाल के। उसके बाद आपको अपना आधार नंबर डाल लेना है। अब आपको अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे फिलअप करना है। फिर उसके बाद बैंक का I F C code यहाँ पे फिलअप करना है। अब यहाँ पे बैंक का नाम फिलअप करना है। फिर यहाँ पे लाभुक का मोबाइल नंबर, आवेदक कर रहे हैं उनका आप यहाँ पे मोबाइल नंबर फिलअप कर सकते हो। नीचे आपको परिवार का डिटेल देना पड़ेगा, उनके परिवार में कितने लोग हैं आपको उन सभी का नाम यहाँ पे इस बॉक्स में डालना होगा। जितने भी लोग रहेंगे यहाँ पे आप सभी का नाम डाल लेना और फिलअप कर लेना। अब नीचे आपको आय का स्रोत फिलअप करना है, जैसे मजदूरी, किसान जो भी रहेगा आप यहाँ पे फिलअप कर देना। ध्यान रहे आपकी वार्षिक आय 3 लाख से नीचे होनी चाहिए। अगर 3 लाख के ऊपर रहेगी तो आपको आवास योजना का लाभ नहीं मिलेगा। वर्तमान आवास की स्थिति डालनी है या आवास विहीन। आवास विहीन मतलब आप बेघर हो। अगर आपके पास घर नहीं है तो हाँ, अगर घर है तो आपको यहाँ पे नहीं करना है। घर है तो वो कौन सा घर है, कच्चा आवास या पक्का आवास, तो आपको कच्चा आवास पे टिक कर लेना है। आपके पास कच्चा आवास है तो आपको यहाँ पे पक्का आवास पे नहीं पे टिक करना है। अब आपको अगले पेज पे चले आना है। यहाँ है प्लॉट की संख्या, ये आपको घर के डॉक्यूमेंट या जमीन के डॉक्यूमेंट पे दिखाई देगी, वहां से देख के आप भर सकते हो। अब यहाँ है भूमि की प्रकृति। अगर आपके पास जमीन है तो वो किस प्रकार की जमीन है, गैर मजरुआ, रैयती, वन भूमि, अधिकृति। तो हम रैयती लिखिए, रैयती मतलब अपना खुद का रहता है, वन भूमि अधिकृत ये सब नहीं है। क्या भूमि विवादित है, तो नहीं। क्या आप आदिम जनजाति है, नहीं पे टिक करेंगे।
यहाँ है, क्या आप कानूनी तौर पर रिहा किए गए बंधुआ मजदूर हैं? नहीं पे टिक करेंगे। क्या आप दिव्यांग हैं? अगर आप दिव्यांग हैं तो हाँ, अगर नहीं है तो नहीं पे टिक करेंगे। क्या आप प्रकृति आपदा के शिकार हैं? नहीं पे टिक करेंगे। अगर आप प्रकृति आपदा के शिकार हैं तो हाँ, अगर नहीं है तो नहीं पे टिक कीजिए। अब यहाँ पे लिखा है, क्या आपके पास पूर्व से पक्का आवास है अथवा दिनांक एक एक उन्नीस सौ नब्बे के उपरांत राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार द्वारा संचालित आवास योजना यथा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर आवास योजना, बिरसा आवास योजना, इंदिरा गांधी आवास योजना इत्यादि आवास का लाभ मिला है। अगर आपको ये सब आवास योजना का लाभ नहीं मिला तो आपको नहीं पे टिक कर लेना है। अब क्या परिवार में तीन चार पहिया वाहन मछली पकड़ने वाली नाव है तो नहीं पे टिक कर लेना है। क्या परिवार में तीन पहिया चार पहिया वाले यांत्रिकृत कृषि उपकरण है? अगर है तो हाँ, नहीं तो नहीं पे क्लिक कर लेना है। क्या परिवार में कोई सदस्य सरकारी अर्ध सरकारी नौकरी में है? अगर कोई सरकारी नौकरी में है तो हाँ, अगर नहीं है तो नहीं पे टिक कर लेना है। क्या परिवार का कोई सदस्य चुनाव द्वारा जनप्रतिनिधि चयनित किया गया है? आपको नहीं पे टिक कर लेना है। क्या परिवार का कोई सदस्य आयकर दाता है? नहीं पे टिक कर लेना है। क्या परिवार का कोई सदस्य व्यावसायिक करदाता है? तो आपको नहीं पर टिक कर लेना है। क्या परिवार में रेफ्रिजरेटर है? तो आपको नहीं पर टिक कर लेना है। क्या परिवार के पास ढाई एकड़ या ज़्यादा सिंचित भूमि न्यूनतम एक सिंचाई उपकरण के साथ है? अगर हाँ है तो हाँ, नहीं तो आपको नहीं पर टिक कर लेना है। क्या परिवार के पास पाँच एकड़ या ज़्यादा सिंचित भूमि है? अगर है तो हाँ, नहीं तो नहीं पे टिक कर लेना है आपको। नीचे है स्वयं घोषणा मतलब सेल्फ डिक्लेरेशन। यहाँ पे लिखा है कि मेरे द्वारा दी गई उपर्युक्त सभी सूचना सही है एवं गलत सूचना के लिए मैं स्वयं जिम्मेदार हूँ। यदि मेरे द्वारा गलत सूचना दी जाती है तो मेरे ऊपर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। अब आपको नीचे आवेदक का हस्ताक्षर कर लेना है। अगर पढ़ा लिखा है तो सिग्नेचर उनका करवा लेना या फिर अंगूठा भी चलेगा। अब आपको नीचे आवास योजना का आवेदन पावती पत्र दिखेगा। आपको यहाँ पे सभी डिटेल एक बार फिर डाल लेना है। यहाँ पे तारीख, फिर आपको जिला, प्रखंड, पंचायत, गांव, आवेदक का नाम मतलब लाभुक का नाम, फिर उनके पति का नाम या फिर पिता का नाम, फिर नीचे कैटेगरी मतलब वर्ग, अगर एस टी है तो S T, S C, O B C या फिर जनरल। एक बात बताना चाहूँगा, अगर यहाँ पे दी गई किसी भी जानकारी पे अगर आपका हाँ हो जाता है तो आपको आवास योजना मिलने में दिक्कतें आ सकती है। तो अच्छा होगा कि आप यहाँ पे सब नहीं पे टिक करें और इस फॉर्म में दी गई सभी जानकारी काल्पनिक है। अब आपको तीसरे पेज पर चले आना है, यह आपके डॉक्यूमेंट की चेकलिस्ट है। तो सबसे पहले मनरेगा जॉब कार्ड की छायाकृति, अगर आपके पास जॉब कार्ड है तो उसके लिए हाँ, अगर नहीं है तो नहीं। अगर है तो उसका जेरोक्स निकाल लेना है और उस पर आपको अपना सिग्नेचर या तो अंगूठा लगा लेना है। तो आपको अपने आधार कार्ड की छायाकृति देनी है जो आवेदन करता है, उस पर भी आपको अपना सिग्नेचर या तो अंगूठा लगा लेना है। तो आवेदनकर्ता के बैंक के पासबुक की छायाकृति उसको भी देना है, फिर उस पर भी अपने अंगूठा या फिर सिग्नेचर कर लेना है। फिर परिवार की जानकारी, यहाँ पे भी आपको हाँ पे टिक कर लेना है। उसके बाद आपको आवेदनकर्ता का मोबाइल नंबर, वहाँ पे भी आपको टिक कर लेना है। आपको इन सभी डॉक्यूमेंट पे हाँ हाँ टिक कर लेना है।